सारगैसो सागर उत्तरी अटलांटिक महासागर है, जो वेस्ट इंडीज आप देख रहे हैं इससे उत्तर की तरफ है और अमेरिकी तट के सहारे। इसका विस्तार जो है, अगर अक्षांशीय विस्तार देख रहे हैं तो 20 डिग्री उत्तरी अक्षांश से लेकर 40 डिग्री उत्तरी अक्षांश के मध्य और देशांतरी विस्तार 35 डिग्री पश्चिमी देशांतर से लेकर 75 डिग्री पश्चिमी देशांतर के मध्य है। और इस सागरीय भाग को नाम हमने क्या दिया, सारगैसो सी या सारगैसो सागर। वास्तव में देखो ये जो अपेक्षाकृत गर्म सागर है और उत्तरी अमेरिकी बेसिन, याद होगा आपको अटलांटिक महासागर में जब बेसिन हमने करवाया था तो उत्तरी अमेरिकी बेसिन में विस्तृत है, अपेक्षाकृत गहरा है ये भाग। इसके उत्तर में बरमूडा द्वीप दिख रहा है, हालांकि इसके ऊपर भी है बरमूडा द्वीप, एक ऑटोनॉमस क्षेत्र है यूनाइटेड किंगडम अर्थात ब्रिटेन का, और यह भी माना जाता है कि पर्यावरणीय दृष्टि से ये काफ़ी सुरक्षित क्षेत्र है। क्लियर, यहाँ लोग बसते हैं। इसके बाद ये द बहामास और जो पश्चिमी द्वीप समूह का पोर्टोरिको वाला क्षेत्र है यहाँ तक ही विस्तृत है। ये इसका नाम सारगैसो क्यों रखा गया, तो देखो इसमें विशेष प्रकार की लंबी लंबी सारगैसम एल्गी हैं, सारगैसम शैवाल, जिसको हम क्या कहते हैं समुद्री घास। तो वास्तव में ये शैवाल प्रजाति की क्या है, पादप हैं, जो काफ़ी लंबे लंबे हैं, इनका खूब यहाँ पर विकास हुआ है, तो उसी के नाम पर रख दिया गया सारगैसम सागर या सारगैसम सी। इसके बीच में एक त्रिभुजाकार ये संरचना आप देख रहे हो, फ्लोरिडा से लेकर पोर्टोरिको तक और फिर बरमूडा तक, इसको नाम दिया गया बरमूडा ट्रायंगल या बरमूडा त्रिभुज, या इसको डेविल ट्रायंगल भी कहते हैं, शैतान का त्रिभुज। इसके पीछे कारण यह है कि ये रहस्यमयी पूरा का पूरा ट्रायंगल है, ये जो सारगैसम सी का है। बताया जाता है कि कोई शिप अर्थात पानी की जहाज भी इसके मध्य से गुजरे या एरोप्लेन भी गुजरे तो वो दुर्घटनाग्रस्त हो जाती हैं। चलो दुर्घटनाग्रस्त होती है तो वो ठीक है, लेकिन वो कहाँ चली जाती है ये पता नहीं। तो ये एक प्रकार से रहस्यमयी क्या है, ट्रायंगल है, जो कि सारगैसम सी में है। प्राचीन काल में बातें बताई गई, कुछ विद्वानों ने बताया कि जो शिप जाती थी पानी की जहाजें, एक तो यहाँ उच्च वायुदाब की पेटी है, आपको पता है, तो गलती से उच्च वायुदाब पेटी की तरफ चली गई तो वो क्या होती थी, सबमर्ज्ड हो जाती थी, डूब जाती थी। और दूसरा जब इन क्षेत्रों में जाती थी तो ये जो सारगैसम शैवाल है या सारगैसम जिसको घास आप बोलते हैं सारगैसो, ये काफ़ी बड़ी बड़ी होती थी, उसमें फंस कर वो डूब जाती थी। और फिर जो ये प्रवाह हो रहा है गल्फ स्ट्रीम के कारण इधर उधर वो स्थानांतरित हो जाती थी। लेकिन ये एक संभावना व्यक्त की गई। इतनी वैज्ञानिकता स्वरूप हमारे पास आने के बाद, कहने का मतलब इतना वैज्ञानिक विकास होने के बावजूद यहाँ जबकि विश्व का सबसे डेवलप साइंटिफिक कंट्री भी है, अन्य देश भी हैं, चूँकि यूरोप और अमेरिका के बीच में है, फिर भी ये इस रहस्य का एग्जैक्ट पता नहीं लग पाया कि वास्तव में ये क्यों होता है। कई विद्वानों ने बताया कि इसके ऊपर जो है एक मैग्नेटिक फील्ड विकसित है, या चूँकि उच्च वायुदाब और यहाँ पर उच्च वायुदाब पेटी और यहाँ पर चक्रवाती बेल्ट बनते निम्न वायुदाब पेटी, तो कई विद्वानों ने बताया कि सतह से लेकर काफी ऊंचाई तक, क्षोभ मंडल में काफी ऊंचाई तक यहाँ विशेष प्रकार के एयर सेल बनते हैं, वायु के कोशिकाएं बनती हैं और उन कोशिकाओं में कोई भी वस्तु यदि फंस गई तो वो तहस नहस हो जाती है। लेकिन सवाल ये कि तहस नहस होने के बाद वो कहाँ स्थानांतरित हो जाती हैं ये पता नहीं। तो महासागरी भागों में अनेक रहस्य हैं। चलो ये तो काफ़ी प्रचलित है। हमारे यहाँ पिछले दो साल पहले क्या हुआ कि एक विमान जो सेना का था चेन्नई से उड़ा अंडमान की तरफ गया, लेकिन वो महासागर में कहाँ ध्वस्त या दुर्घटनाग्रस्त होकर कहाँ विलीन हो गया आज तक पता नहीं चला। तो इस प्रकार की घटनाएं परिघटनाएं होती हैं और चूंकि परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से कई बार पूछा गया कि सारगैसो सी है कहाँ, फिर बरमूडा ट्रायंगल क्या है, इसका नाम सारगैसो क्यों रखा गया, इसका एक्सटेंशन कितना है, तो इसको आप क्या करेंगे, तैयार कर लेंगे। तो इस प्रकार से आपकी जो महासागरी धाराओं का टॉपिक था वो पूरी तरह से परिपूर्ण हुआ। अब हम बात करेंगे महासागरी भागों में आने वाले ज्वार की। क्लियर? तो आप इसको अच्छी तरह से तैयार कर लें।